मामला अलिकर्ड के थाना डुगलास का है जहाँ पर कुछ समय पहले देविंद्रु का शर्व पुलिया के नीचे शेनवीना वस्था में मिला था जिस पर देविंद्रु के भाई ने कुतवाली में हत्या का मुकत्मा दर्स कराया पुलिस ने ततपरता दिखाती हुए जांच शुरू कर दी है जांच में देविंद्रु की पत्नी और उसका प्रेमी नीरज और नीरज के साथी ने मिलकर देविंद्रु की हत्या करने का खुलासा किया श्رجज़त्पुर अधिकारी ने बताया कि देविंद्र की पतनी कमलेशु और उसके प्रेमी के साथे जीतेंद्र को ग्रफतार कर लिया गया है वहीं कमलेश का प्रेमी नीरज अभी भी फरार है जी सको ग्रफतार करने के लिए टीमें गठित का छानविन कि जा रही है जितेंद्र द्वारा मिर्तक को शराभ पिलाने के लालज के बहाने अपनी मोटर सेकल पर ले जाया गया और बंबे से उसको नीचे दख्का दे कर गिरा कर और सर पर चोट पहुँचा कर उसकी हत्या गिए आरूपी द्वारा मिर्तक के कपड़े अत्या करने के उपरान जाड़ियों में छपा दिये गए थे अभी तक जितेंद्र और कमलेश की गरबतारी पुलिस के दोरा की गई है